दोस्तों, क्या आप एक कॉइन कलेक्टर हैं? आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए नोट और सिक्के, तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें कॉइन बाजार एप्लीकेशन को। ये बेस्ट न्यूमिस्मेटिक एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पर, जहां पर बहुत सारे कॉइन्स और नोट अवेलेबल है, चाहे वो मुगल हो, एंशंट हो, British india के कॉइन्स हो, रिपब्लिक ऑफ इंडिया के कॉइन्स हो, एरर कॉइन्स हो, या आप कलेक्शन करते हैं नोट्स का, यहाँ पर error notes, Republic of India के नोट्स, British india के नोट्स अवेलेबल है। तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें कॉइन बाजार ऐप को, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है।
नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल iconic India में। और दोस्तों आज की ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाली है, क्योंकि इसमें बात करेंगे British india के चार Annas कॉइन के बारे में। दोस्तों चार Annas के कॉइन स्केयर कैटेगरी में आते हैं और इसमें एक कॉइन काफी ज्यादा रेयर भी है। चार Annas के कॉइन दोस्तों सिर्फ 3 इयर्स में देखने को मिलते हैं, 1919, 1920 और 1921। अब क्या कारण है British india में सिर्फ ये जो चार अन्ना के सिक्के हैं सिर्फ 3 इयर्स में ही ढाले गए थे। बहुत इंटरेस्टिंग, आ, इसके पीछे एक फैक्ट है, वो आगे वीडियो में आपको समझ में आएगा। और अगर आपके पास भी 1920, 1921 या 1919 के चार अन्ना के कॉइन है तो आपको उसकी सही वैल्यू पता चलेगी आज के इस वीडियो में। और इनमें से एक कॉइन मुझे अपने कलेक्शन के लिए भी चाहिए, अगर आपके पास है तो संपर्क कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए वीडियो को पूरा आपको एंड तक देखना होगा। छोटी वीडियो है, वीडियो को स्किप ना करें आप, काफी ज्यादा नॉलेजेबल ये वीडियो है। और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके उस बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
और दोस्तों आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है British india के King George V के शासनकाल में बनाए गए चार Annas. चार Annas की वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूं, लेकिन उसमें मैंने टॉपिक जो कवर किया था वो किया था 1921 के रेयर चार Annas के कॉइन का। आज की इस वीडियो में आपसे बात करूंगा 1919 के चार Annas के कॉइन के बारे में। उसके बाद 1920 के चार अन्ना की कॉइन की डिटेल वीडियो आएगी। तो British india के शासनकाल में बनाए गए King George V के ये चार अन्ना के कॉइन्स स्केयर कैटेगरी में आते हैं और ये स्केयर्स माने जाते हैं। यूएनसी कंडीशन में इन सिक्कों की बहुत ज्यादा हाई वैल्यू होती है। मेरे पास जो है दोस्तों ये चार अन्ना का जो कॉइन है, मैं कॉइन होल्डर में से आपको निकाल कर दिखाता हूं। ये है दोस्तों 1919 का चार अन्ना। इस तरह के जो दोस्तों कॉइन है ये चार अन्ना के, ये 1919, 1920 और 1921 के ईयर में देखने को मिलते हैं। अगर मेटल की बात करें इस सिक्के की तो ये Copper Nickel की धातु से बनाया गया 6.80 ग्राम का ये सिक्का है, जिसका साइज है 24 mm और शेप ऑक्टागन।
आठ कोने इसमें आपको देखने को मिलेंगे शेप में, और इस तरह के आठ कोने वाले कोइंस काफी कम देखने को मिले हैं British india में। यहाँ पर देखेंगे तो ये पूरे आठ कोने आपको देखने को इसमें मिलेंगे। और अगर ओवर्स की बात करें तो ओवर्स में आप देखेंगे तो crown head of George fifth facing left, यहाँ पर क्राउन देखेंगे और King George V का जो फेस है वो लेफ्ट की तरफ है। और बात करें रिवर साइड की तो यहाँ पर देखेंगे डिनोमिनेशन विद इन स्क्वायर, चार Annas जो लिखा है ये, और इस पर देखेंगे चार अलग-अलग लैंग्वेज लिखी है, उर्दू, बंगाली, तेलुगु और देवनागरी। ठीक है, तो इस तरह के कॉइन्स काफी आ, कम देखने को मिले थे इस तरह की शेप के, और इस तरह की चार अलग-अलग भाषाओं के इस तरह के आ, शेप के सिक्के British india के शासनकाल में काफी कम बने थे। अब समझने वाली ये बात है कि जो चार Annas के कॉइन है ये सिर्फ तीन साल ही बनाए गए थे, 1919, 1920 और 1921। उस समय क्या था दोस्तों, उस समय ब्रिटिश पीरियड के समय में उस समय चांदी के ही सिक्के चलते थे। तो ब्रिटिश सरकार ने Copper Nickel के सिक्के जारी किए चार Annas के, लेकिन जनता ने इनको एक्सेप्ट नहीं किया क्योंकि वो ऐसे Copper Nickel के सिक्कों को आ, करेंसी नहीं मानते थे, आप ये कह सकते हो, और एक्सेप्ट नहीं किया जनता ने, आप ये भी कह सकते हो इसको, इन Copper Nickel के सिक्कों को, क्योंकि उस समय सोने और चांदी का चलन आ, ही ज्यादा था और इस तरह के जो Copper Nickel के सिक्के थे ये जनता एक्सेप्ट नहीं करती थी। सेम वही चीज जैसे British india में नोट बनते थे तो उस समय कागज के नोट को मुद्रा ना समझकर सिर्फ सोने चांदी को ही मुद्रा समझा जाता था। ऐसे ही जब ब्रिटिश सरकार ने ये Copper Nickel के सिक्के जारी किए तो जनता ने एक्सेप्ट नहीं किए थे ये उस समय, तो सिर्फ इनकी तीन साल ही ढलाई हुई, उसके बाद ये दोबारा नहीं बनाए गए। सेम यही कहानी आठ अन्ना के साथ है, क्योंकि उस समय चांदी के सिक्के चलते थे, अगर आप देखें कोई हाफ रूपी चलते थे, लेकिन Copper Nickel के सिक्के बनाए गए ये आठ Annas के, तो उनके साथ भी ऐसे ही हुआ था। तो ये बहुत कम बने थे, बहुत कम समय के लिए बने थे। आप ये कह सकते हो कि एक्सेप्ट नहीं किया था जनता ने उस समय इन सिक्कों को। बात करें चार Annas के इन कॉइन की आज की डेट में क्या वैल्यू है, तो 1919 में बनाए गए ये चार अन्ना बॉम्बे और कलकत्ता मिंट की तरफ से ढाले गए थे। कीमत की बात करें तो बॉम्बे और कलकत्ता मिंट के कॉइन्स की सेम वैल्यू है। ये कॉइन आपको दे सकते हैं तीन सौ रुपए से लेकर और लगभग आठ हजार रुपए तक, डिपेंड करता है कॉइन की कंडीशन कैसी है। स्केर्स कैटेगरी के कॉइन है और अगर ये कॉइन आपके पास वेरी फाइन या एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में भी है तो वेरी फाइन कंडीशन में भी आपको पाँच सौ से सात सौ रुपए दे सकता है और एक्स्ट्रा फाइन में भी इसकी कीमत चली जाती है लगभग पंद्रह सौ रुपए से लेकर दो हजार रुपए तक। तो उन्नीस सौ उन्नीस में बनाए गए King George V के शासनकाल में बनाए गए ये चार अन्ना के कॉइन स्केयर माने जाते हैं, ये आपको कलेक्ट करने चाहिए। वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, उस घंटी को भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज की इस वीडियो को यहीं खत्म करता हूं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।